और इसी वजह से अब ये भाजपा पार्षद दल की बैठक आहूत की गई है। इसमें चर्चा की जा रही है विभिन्न मुद्दों को लेकर कि किस तरह से अविश्वास प्रस्ताव को लाना है। तमाम बीजेपी के पार्षद इस पार्षद दल की बैठक में मौजूद हैं। तो प्रदेश से कांग्रेस सरकार की विदाई हो चुकी है, लेकिन शहर में फिलहाल कांग्रेस की सरकार है और नगर सरकार को किस तरह से रिप्लेस किया जाए इसकी तैयारी अब बीजेपी कर रही है।
हमने शहर की जनता के साथ जो वादा किया था और जिस कारण से जनता ने हम पर विश्वास करके हमको चुना है, हम जनता की सारी उम्मीदों पर खरे उतरेंगे और नगर निगम के माध्यम से जनता की सुविधा के लिए जो भी कार्य होगा, अब हम चेतावनी दे रहे हैं आपके माध्यम से, महापौर जी को भी चेतावनी दे रहे हैं, माननीय आयुक्त महोदय जी को भी चेतावनी दे रहे हैं कि अब हम नहीं सहेंगे, अब हम सीधा कार्यवाही चाहेंगे। 24 घंटे के अंदर हमको हर विषय में परिणाम चाहिए रहेगा। और आपके सामने उदाहरण प्रत्यक्ष आज हम कमिश्नर महोदय से मांग करने जाने वाले थे कि 24 घंटे के अंदर ही चौपाटी हटाई जाए, मगर उससे पहले ही बुलडोजर उसमें चल गया है। ये संकेत है कि भाजपा जो कहती है वो करती है।
तो सुना आपने किस तरह से नेता प्रतिपक्ष मीनल चौबे ने कहा कि मीडिया के माध्यम से महापौर एजाज ढेबर को उन्होंने चेतावनी दी है कि नैतिकता के आधार पर वो इस्तीफा दे दे, अपनी कुर्सी छोड़ दे, नहीं तो आगे बीजेपी पार्षद दल बड़ा कदम उठाएगा। और चलिए रुक कर लेते हैं निगम मुख्यालय का। हमारे सहयोगी नितिन मिश्रा हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। नितिन, बीजेपी पार्षद दल की बैठक शुरू हो चुकी है, किस तरह का माहौल वहां पर देखा जा रहा है और अविश्वास प्रस्ताव लाने को लेकर क्या तैयारी है बीजेपी पार्षद दल की?
देखिए, आओ नहीं सहीबो बदल के रहीबो ने प्रदेश सरकार ला के बना दी। अभी यही सुर जो है नगर निगम मुख्यालय से भी उठना शुरू हो गया। महापौर एजाज ढेबर की कुर्सी के ऊपर अब संकट मंडराना शुरू हो गया है। बीजेपी पार्षद दल बैठक कर रहा है। आपको तस्वीर दिखा देता हूं कि नेता प्रतिपक्ष, उप नेता प्रतिपक्ष, प्रवक्ता और सभी जो के पार्षद यहाँ पर अभी मौजूद हैं। आप देख सकते हैं जो बीजेपी के पूरे पार्षद यहाँ इस वक्त मौजूद हैं। हमारे साथ जो है इस वक्त नगर निगम की नेता प्रतिपक्ष जो मीनल चौबे भी यहाँ पर मौजूद है। लगातार वो महापौर एजाज ढेबर को नैतिक इस्तीफा देने के लिए उन्होंने कहा है। अब देखिए क्या होता है। अब कैमरा पर्सन से निवेदन करूंगा कि इधर मीनल चौबे हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करें। मैडम, आप लोग अविश्वास प्रस्ताव लाने जा रहे हैं, क्या है पूरा?
देखिए, शहर की चारों विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के प्रति भारी बहुमत से जीत हासिल की है और यही हाल शहर के 70 वार्डों में भी रहा है। लगभग सभी वार्डों में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों ने भारी बहुमत से जीत हासिल की है। जिस प्रकार कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री जी ने राज्यपाल जी को अपना इस्तीफा सौंपा है, हम माननीय से भी आपके माध्यम से ये मांग करते हैं कि वो नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे दे, क्योंकि वैसे भी जनता ने उनको नहीं चुना है, उनके पार्टी की अंदरूनी व्यवस्था थी, उनके पार्टी ने उनको प्रत्याशी बनाया था और जो सत्ता पक्ष के जो हैं उनके वार्ड में भी महापौर जी की कार्यप्रणाली से असंतुष्टता है, इसलिए वहां के लोगों ने भी भरपूर भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया है। इसलिए महापौर महोदय जी कोई अधिकार नहीं है, वो नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे दे। आज हम उनसे आपके माध्यम से इस्तीफे की मांग कर रहे हैं, बावजूद इसका वो इस्तीफा नहीं देंगे तो फिर हम संगठन से बात करके हमारे लिए दूसरा रास्ता खुला है, हम जल्द ही अविश्वास प्रस्ताव माननीय महापौर के खिलाफ लाएंगे।
कितने पार्षद जो हैं आप लोगों के संपर्क में, आप लोग अविश्वास प्रस्ताव लाने जा रहे हैं? तो
देखिए, लगातार प्रिंट मीडिया के माध्यम, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से हम देखते हैं कि महापौर जी की कार्यप्रणाली से उनके स्वयं के पार्षद असंतुष्ट हैं। वर्तमान में उनके एक पार्षद ने पार्टी के खिलाफ जाकर चुनाव भी लड़ा है। तो हमको ये पूरा यकीन है कि दलगत राजनीति से ऊपर उठकर शहर विकास के सत्ता पक्ष के जो पार्षद है वो भी चाहेंगे कि दूसरा महापौर का चुनाव हो।
अमर बंसल हैं, उनकी बड़ी भूमिका मानी जा रही है इस पूरे फेरबदल के लिए। सर, आपकी बड़ी भूमिका मानी जा रही है, क्या कहेंगे?
कोई ऐसा है, बस्तर सरगुजा से लेकर राजधानी तक एक ही आवाज, और नहीं सही वो बदल के रही वो। और स्पष्ट जनमत के साथ कांग्रेस की सरकार को जनता ने उखाड़ फेंका है। और रायपुर महानगर शहरी सरकार जो आज से धूल से और कुत्ता सुअर सांड से परेशान था, अवैध कब्जे से परेशान था, और जिस प्रकार के हमारे जो महापौर हैं सभी अधिकारियों को डरा के रखना, अपने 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 कार्यकर्ताओं को डरा के रखना, कांग्रेस के कार्यकर्ता भी आज अपने आप को कांग्रेसी नहीं समझते। आलम से आप जो है ना भय की राजनीति से, भयग्रस्त व्यवस्था से अब सब कोई ऊपर आ चुके हैं। और हम इस शहरी सरकार को ऐसी परिस्थिति के साथ नगर निगम के महापौर एजाज ढेबर तत्काल इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर वो शांति से दे देते तो बहुत अच्छा, नहीं तो सरकार हम सब पार्षद दल ने तय कर लिया है, उनको जल्द से जल्द उखाड़ फेंकेंगे।
हैं अमर बंसल जी, इनका कहना है कि महापौर इस्तीफा दें या फिर कुछ और मतलब ये कदम उठाएंगे बीजेपी पार्षद। उपनेता प्रतिपक्ष मनोज जी हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करें। सर, अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी है, कैसी बैठक चल रही है?
आज भारतीय जनता पार्टी दल पार्षद दल जो है बैठक ले रही है। हम नैतिकता के आधार पर महापौर जी से इस्तीफा चाहते हैं और यदि वो इस्तीफा नहीं देते हैं तो हमारे तरफ से अविश्वास प्रस्ताव लाने का हम लोग प्रयास करेंगे और हमारे पार्टी संघ जो भी निर्देश होगा हम उसको मान करके आगे कार्रवाई करेंगे।
महापौर का कहना है कि वो हवाबाजी से अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी कर रही है बीजेपी।
देखिए, हवा हवाई कुछ नहीं होती। जब कांग्रेस की सरकार थी उस समय भी कांग्रेस को महापौर परिषद में थी, उन्होंने उनको भी 34 ही सीट मिली थी जबकि 36 बहुमत के लिए चाहिए था। उन्होंने निर्दलीय पार्षदों को साध करके अपने महापौर परिषद में उन्होंने उनको सबको मौका दिया और अपने महापौर आज जब पूरे चारों विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिली और 70 वार्डों में हमने विजय प्राप्त किया है, तो कहीं न कहीं भारतीय जनता पार्टी की बहुमत है और पार्षद भी आज हमारे साथ है, चाहे वो निर्दलीय पार्षद हो, कुछ अंदरूनी कांग्रेसी पार्षद है, क्योंकि वो चाहते हैं कि वार्ड में विकास हो और वार्ड में विकास हर पार्षद चाहता है और इस विकास सिर्फ भारतीय जनता पार्टी करती है, इसको सब जानते हैं और आज वो लोग भी हमारे को समर्थन देने के लिए तैयार हैं।
देखिए, अविश्वास प्रस्ताव को लेकर जो है तैयार है बीजेपी। पूरे पार्षद जो है यहाँ पर मौजूद हैं। आरोप प्रत्यारोप का दौर जो है जो लगातार जारी है। अब नहीं सही वो बदल के रही वो के नारे के साथ जो है बीजेपी की जो पार्षद दल की बैठक है वो शुरू हो चुकी है। अब अविश्वास प्रस्ताव में क्या नहीं होता है देखने वाली बात होगी।
नितिन, बिल्कुल उनसे ये भी पूछने की कोशिश करिए कि बीजेपी के पार्षद दल तो इसमें है ही, लेकिन जब महापौर का चयन हुआ था तब जो निर्दलीय पार्षद थे उनकी एक बड़ी भूमिका थी। ऐसे में क्या निर्दलीय पार्षद अब बीजेपी के संपर्क में आ चुके हैं? क्या उनकी तरफ से बीजेपी पूरी तरह से आश्वस्त है कि जब भी मत विभाजन होगा तब जो निर्दलीय पार्षद हैं उनका वोट भी बीजेपी के साथ जाएगा?
जी देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा इस बारे में बात हुई हमारी पार्षदों को, जो निर्दलीय पार्षद के साथ साथ कुछ कांग्रेसी पार्षद भी हैं जो उनके संपर्क में है इस वक्त। तो अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी बीजेपी की पूरी तैयारी है। इनके अलावा जो है और भी जो पार्षद हैं निर्दलीय, कांग्रेसी, बीजेपी के 31 पार्षद हैं। बीजेपी को मैं बता दूं आपको एक बार कि 31 सीट के है बीजेपी के पास और 5 सीट और बीजेपी को चाहिए, तो जो है 36 का आंकड़ा जब पूरा हो जाएगा तो बहुमत की जो सरकार है वो नगर निगम में बैठ जाएगी। तो बीजेपी को 5 जो निर्दलीय पार्षद हैं यहाँ पे तो लगातार वो संपर्क कर रहे हैं।
जी नितिन, बिल्कुल। और नितिन, हम ये भी समझना चाहेंगे आपसे कि जब ये पूरा प्रकरण हो रहा है, जब बैठक चल रही है, तब निश्चित तौर पर शायद महापौर निगम मुख्यालय में नहीं होंगे, लेकिन क्या उनसे संपर्क करने की कोशिश की गई है? क्या कुछ कहना है उनका अविश्वास प्रस्ताव के संबंध में?
हाँ जी देखिए, महापौर से संपर्क साधने की कोशिश की गई लेकिन वो फोन नहीं उठा रहे हैं। उनका फोन बार बार कट हो रहा है। उनके पीएसओ को भी फोन लगाया गया लेकिन किसी प्रकार का संपर्क नहीं साधा जा सका है उनसे अभी तक। फिलहाल जो मार्केट में हवा है उनका कहना है कि महापौर बोल रहे हैं कि जो अविश्वास प्रस्ताव है बीजेपी हवाबाजी कर रही है, उनके पास कोई भी इसका जो नहीं है, उसके पास कोई ठोस वो नहीं है, तो वो जो महापौर है इसको सिरे से नकार रहे हैं। हालांकि देर रात को देखने को मिला था कि महापौर एजाज ढेबर जो है मंत्री मोहम्मद अकबर के घर पहुंचे हुए थे। कई कांग्रेसी पार्षद मोहम्मद अकबर के घर पहुंचे हुए थे। वहां पर तो रात भर मंथन हुआ, उसके बाद जो है एजाज ढेबर वहां से निकले हैं। तो देखिए अब जो महापौर की कुर्सी जो है अभी भी खतरे में समझ में आ रही है।
जी नितिन, इसके अलावा भी शहर में एक बड़ी हलचल हो रही है चौपाटी मामले को लेकर। हम चाहेंगे कि वहां से भी आप जरूर जो ताजा तस्वीरें पहुंचाएं, क्योंकि जानकारी मिल रही है कि जो स्थानीय दुकानदार थे जिनकी दुकानें हटाई गई हैं वो अब सड़कों पर उतर आए हैं और लगातार इस कार्रवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुड़ने के लिए। थोड़ी देर के बाद हम फिर से आपसे संपर्क करेंगे। तो ये थे हमारे सहयोगी नितिन मिश्रा, जो कि निगम मुख्यालय से तमाम।